तो Hello dosto, कैसे हो आप सभी। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Instagram account को टेम्परेरी या permanently delete कैसे कर सकते हो। तो इस वीडियो का एंड तक जरूर देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको यहाँ पर अपना Instagram account delete करने के लिए आपको अपने इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करना पड़ेगा। तो जैसे ही आप यहाँ पर अपने इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करोगे तो आपको यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पर चले जाना है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पहले से ही अपनी प्रोफाइल को ओपन किया हुआ है, तो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ 3 लाइन दिखाई देंगी। तो जैसे ही आप इस 3 लाइन्स पर क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा अकाउंट सेंटर। तो जैसे ही इस अकाउंट सेंटर के साइड वाले एरो पर आप क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। दोस्तों आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ स्लाइड करना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा पर्सनल डिटेल। तो जैसे ही आप इस पर्सनल डिटेल पर क्लिक करोगे तो आपको नया इंटरफेस दिखाई देगा, वो कुछ ऐसा होने वाला है। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल। तो जैसे ही आप इस अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पर क्लिक करोगे तो आपको एक नया इंटरफेस दिखाई देगा। आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा दोस्तों डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर आपकी इंस्टाग्राम आईडी शो होने लगेगी। तो आपको यहाँ पर अपनी इंस्टाग्राम आईडी को क्लिक कर देना है दोस्तों। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे दोस्तों तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे दोस्तों। आपको यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है डिलीट अकाउंट। तो दोस्तों अगर आप अपना Instagram account permanently delete करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और अगर दोस्तों आप अपना Instagram account टेम्परेरी या कुछ दिनों के लिए दोस्तों डिलीट करना चाहते हो, डीएक्टिवेट करना चाहते हो, तो आपको यहाँ पर फर्स्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट रहने देने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपना अकाउंट permanently delete करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं सेकंड वाला ऑप्शन सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया है तो आपको दोस्तों यहाँ पर एक रीज़न सिलेक्ट करना होगा कि क्यों आप अपना अकाउंट डिलीट करना चाहते हो। तो दोस्तों यहाँ पर मैं लास्ट वाला रीज़न सिलेक्ट कर देता हूँ दोस्तों और यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया है और आपको यहाँ पर दोस्तों अपना इंस्टाग्राम अकाउंट का पासवर्ड ऐड करना होगा दोस्तों, तभी आपका यहाँ पर ये Instagram account delete हो पाएगा, वो भी परमानेंट के लिए दोस्तों। तो यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी से अपना पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का पासवर्ड एंटर कर दिया है, उसके बाद यहाँ पर मैं कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया है दोस्तों, तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा डिलीट अकाउंट। तो जैसे ही आप इस डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर दोगे तो आपका ये अकाउंट permanently delete हो जाएगा।
और दोस्तों अगर आप इसको दोस्तों दोबारा से लाना चाहते हो तो आप एक मंथ के अंदर दोस्तों इसको लॉगिन करोगे अगर, तो ये दोबारा से दोस्तों चलने लग जाएगा, आपका अकाउंट वापस आ जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर मैं डिलीट अकाउंट पर जैसे ही क्लिक करता हूँ तो कुछ देर वेट होने के बाद दोस्तों ये हमारा अकाउंट डिलीट हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये हमारा अकाउंट डिलीट हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप अपना Instagram account delete कर सकते हो। तो आज की वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। धन्यवाद।